हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में Sahi Jawab में। दोस्तों आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि आप उस cigarette को कैसे quit वहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए एक बहुत बुरी आदत है, इससे आपके हेल्थ के ऊपर भी बहुत बुरा असर होता है, आपके अ, परिवार वालों के ऊपर इससे असर होता है, आपके इर्द-गिर्द जो भी कोई लोग हैं उनके ऊपर भी असर होता है। तो अगर आप इस गंदी आदत से छुटकारा पाना चाहते हैं तो किस तरीके से पाएंगे, इसके कुछ उपाय मैं यहाँ पर बताने जा रहा हूँ जो कि आपको cigarette quit करने के लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये quit करना इतना मुश्किल क्यों है। तो बेसिकली क्या है, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि cigarette के अंदर या tobacco के अंदर, बेसिकली tobacco के अंदर होता है निकोटिन, और ये निकोटिन की जो लत है वो आदमी को लग जाती है, क्योंकि ये इस तरीके का केमिकल है जो कि आपके अ, ब्रेन तक जब पहुंचता है तो ब्रेन के अंदर डोपामाइन वगैरह रिलीज होता है और भी कई तरीके के केमिकल्स रिलीज होते हैं, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि अ, बहुत ज़्यादा एनर्जी आ गई है, माइंड बिल्कुल रिफ्रेश हो गया है और साथ ही साथ आपकी कंसंट्रेशन की एबिलिटी बढ़ गई है या आपको अंदर से अच्छा महसूस होने लगता है। तो बेसिकली ये वो प्रॉब्लम है कि आपकी बॉडी जो है वो निकोटीन को आदी हो जाती है और फिर वो लत आपकी छूटती नहीं है। और निकोटीन अ, बॉडी के अंदर जाने का ज़रिया तो tobacco ही है। तो भले ही कुछ लोग tobacco को खा करके निकोटीन अंदर लेते हैं, कुछ लोग उसको जो है वो खाली मुंह में रख करके निकोटीन को अंदर लेते हैं, कुछ लोग स्मोक के ज़रिए अंदर लेते हैं। लेकिन ये जो निकोटीन है वही आपको उसकी आदत लगाता है, जिसकी वजह से आदमी बार-बार cigarette पीता है। तो बेसिकली प्रॉब्लम ये हो जाता है कि सिर्फ अगर निकोटीन जा रहा है तो भी एक टाइम को हम कहें कि ठीक है, लेकिन cigarette के अंदर जो है वो निकोटीन के साथ-साथ tobacco पूरा जलता है तो उससे जो है वो तकरीबन 7000 अलग-अलग जो है वो केमिकल उससे रिलीज होते हैं, गैसेस रिलीज होते हैं, और उनमें से 69 ऐसे हैं जो कि आपको कैंसर दे सकते हैं। तो ये सारे केमिकल्स आपके बॉडी के अंदर जाने की वजह से वहां पर आपको कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। लेकिन ये निकोटीन ये चीज़ हाईली एडिक्टिव होने की वजह से आदमी उसको छोड़ नहीं पाता है, और अगर वो छोड़ने की कोशिश भी करता है, जनरली जो लोग ऐसे ही एब्रप्टली उसको छोड़ने की कोशिश करते हैं वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा 4 दिन 5 दिन तक रह सकते हैं। अगर उनका बहुत ही ज़्यादा दृढ़ निश्चय है तो 2 हफ्ते तक रह सकते हैं, लेकिन उसके बाद वो कमज़ोर पड़ने लगते हैं। क्यों? क्योंकि निकोटीन से जो विड्रॉल सिम्टम्स होते हैं, अगर आप निकोटीन नहीं लेते हैं तो जो विड्रॉल सिम्टम्स होते हैं उससे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो हेडेक होना, एनर्जी लॉस फील होना, कंसंट्रेशन ना लगना या अ, और भी कई तरीके के प्रॉब्लम आते हैं, इरिटेटेड हो जाता है आदमी, छोटी-छोटी बातों पे चिढ़ने लगता है।
तो ऐसे प्रॉब्लम्स की वजह से वो आदमी अंदर से अच्छा महसूस नहीं करता है और इसकी वजह से वो ज़्यादा दिन तक उससे दूर नहीं रह पाता है। तो इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है छोड़ना। लेकिन अब कुछ तरीके भी देख लेते हैं कि कैसे इसको टैकल किया जाए। सबसे पहली बात तो आप एक quit डेट वहाँ पर तय करके रखिए। अपने आप को एक डेट याद दिला के रखिए कि अ, मान लीजिए इस महीने की 20 तारीख को मैं cigarette छोड़ रहा हूँ और छोड़ ही रहा हूँ, उसकी वजह उसके बाद जो है मैं cigarette को देखूँगा तक नहीं। तो ये तारीख जो है वो बार-बार आप आपके दिमाग में दोहराते रहें कि इस तारीख को छोड़नी है, इस तारीख को छोड़नी है। और अगर मैं आपको सलाह देने की कोशिश करूँ तो सलाह मैं आपको यही दूँगा कि अगर आपको 20 तारीख को छोड़ना है तो आप जो है वो 5-6 तारीख से ही अपना cigarette पीने का जो प्रमाण है वो कम करते चले जाइए। अगर आप एक पैक दिन का पीते हैं, यानी कि 20 cigarette होती है, उतना अगर आप cigarette पीते हैं या 10 cigarette पीते हैं, तो उससे थोड़ा-थोड़ा कम करना शुरू कर दीजिए। और इवेंचुअली जब आप 15 तारीख से लेकर के 19 तारीख के बीच में होंगे, तब आप इस सिचुएशन तक पहुँच जाने चाहिए कि आपको दिन की सिर्फ एक cigarette लगती है और उसके बाद आप जो है वो अल्टरनेट डेज़ पीते हैं 20 तारीख आने तक, और जिस दिन 20 तारीख हो जाती है उस दिन के बाद आप पीना बंद कर देते हैं। तो अगर आप ऐसा सोचते हैं कि हाँ 20 तारीख के बाद छोड़नी है तो 20 तारीख तक दबा के cigarette पी लेता हूँ मैं, दिन के 2-2 4-4 पैकेट फूक लेता हूँ, तो ऐसा नहीं होगा, फिर वो आपको और हार्ड जाएगा। क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए कर रहे हो और एक दिन करना वो बंद कर देंगे और उसके बाद कभी नहीं करेंगे ऐसा सोचेंगे, तो बॉडी ऑब्वियसली उसको, अ, वहाँ पर जो है वो कुछ ना कुछ रिस्पॉन्ड तो करने वाली है, और अगर वो एडिक्टेड है तो ज़्यादा रिस्पॉन्ड करने वाली है। तो इसकी वजह से डेट तय कीजिए और उसके पहले कम करना शुरू कर दीजिए और जिस डेट पर आप quit करना चाहते हैं उसके बाद पूरी तरीके से बंद कर दें। इसके अलावा दोस्तों अगली चीज़ जो बहुत ज़्यादा मैटर करती है वो है आपके इर्द-गिर्द के लोग। तो कई बार ऐसा होता है कि आपके इर्द-गिर्द कोई ऐसे लोग होते हैं, मे बी आपके कोलीग्स होते हैं, आपके दोस्त होते हैं, जो cigarette पीते हैं। तो आप उनको सबसे पहले ये बता दें कि इस तारीख को मुझे cigarettes छोड़नी है, या आपकी फैमिली को बता दें। अगर आपके फैमिली में पता है कि आप स्मोक करते हैं तो फैमिली में भी बता दें कि इस तारीख को मुझे छोड़नी है, तो शायद वो लोग आपको ज़्यादा वहाँ पर मदद करेंगे। हो सकता है कि जब आप कमज़ोर पड़ने लगे, जब आपको ऐसा लगे कि नहीं एक पी लेता हूँ क्या फ़र्क पड़ जाएगा, तो ऐसे वक्त में ये फैमिली मेंबर्स जो है आपके, वो आपको वहाँ पर रोक लेंगे कि नहीं तुमने ये ये जो है वो डिसीजन लिया था कि तुम नहीं पियोगे तो नहीं पियोगे। हो सकता है कि वो अगर आपके बहुत ज़्यादा करीबी हो तो आपके हाथ से वो पैकेट छीन ले, जो कि अच्छी चीज़ होगी वहाँ पर कि नहीं अगर पीने नहीं देना है तो नहीं देना है। तो जितना लोगों से आप कम्युनिकेट करेंगे उतने ही लोग आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर आप ये पूरी तरीके से अकेले लड़ने निकलेंगे तो फिर इससे लड़ना मुश्किल हो जाएगा। तो इसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ रखें जो कि आपको कमज़ोर पड़ते वक्त और फिर से मोटिवेट करे कि नहीं, नहीं पीना है। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ है कि आपके माइंड को प्रिपेयर करना।
क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा कि जैसे ही आप cigarette पीना छोड़ेंगे, सारे विड्रॉल सिम्पटम्स आप में दिखना शुरू हो जाएगा। सीवियर हेडेक्स भी हो सकते हैं और भी कई तरीके के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। इमीडिएटली आपको ऑल ऑफ अ सडन बहुत ज़्यादा पसीना आ सकता है, आपके हार्ट रेट बढ़ सकते हैं या अ, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। ऐसे कुछ-कुछ प्रॉब्लम्स आपके अंदर जो है वो हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको आपके माइंड को पहले से ही प्रिपेयर्ड रखना पड़ेगा कि हाँ, मेरे साथ क्या-क्या हो सकता है भाई, तो ये-ये सारी चीज़ें मेरे साथ हो सकती है। लेकिन ये सारी चीज़ें भले ही मेरे साथ हो स-, हो सकती है या होंगी, लेकिन फिर भी मैं हार नहीं मानने वाला हूँ, ये जंग मैं जीतूंगा, मैं cigarette छोड़ूंगा, ये आपको खुद को बताते रहना पड़ेगा। और इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप, अ, खुद से ही ये जान लेंगे कि हाँ, ये, ये मेरे साथ हो सकता है भाई, तो आप मेंटली उसके लिए प्रिपेयर्ड रहेंगे, जिससे कि आपका दिमाग शांत रहने में मदद मिलेगी। जब ये सारी चीज़ें अगर आपके पास, आपके साथ होंगी तो आपका दिमाग शांत रहेगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को कंट्रोल कर पाएंगे। यदि ऐसा आप न करें तो फिर आप कमज़ोर पड़ सकते हैं। जब आपको बहुत ज़्यादा पेन्स होते हैं, जब आपको बहुत ज़्यादा हेडेक होता है, तो कोई भी आदमी यही सोचता है कि जो भी मैंने सोचा था वो जाए भाड़ में, मुझे अभी इससे रिलीफ चाहिए, तो रिलीफ मैं कैसे पाऊँ, तो मुझे cigarette पीनी चाहिए। तो ये सोचकर वो आदमी cigarette फिर से पीने लगता है। तो इसके लिए आपको खुद के माइंड को कंट्रोल करना और उसको कंडीशन करना बहुत ज़रूरी है। अगली बात है कि आपके आंखों के सामने अगर कोई tobacco प्रोडक्ट है तो फिर आपका मन और ज़्यादा वहाँ पर ललचाता है कि मैं पी लेता हूँ, मैं पी लेता हूँ। तो आपकी वर्क प्लेस, आपकी बेडरूम, आपकी गाड़ी और जहाँ-जहाँ भी आप बहुत ज़्यादा समय तक रहते हैं, इसी सभी जगहों से आपको tobacco और tobacco से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट्स निकाल फेंकने हैं। यहाँ तक कि ऐश ट्रे तक नहीं रखना है, क्योंकि कई जो बहुत ज़्यादा एडिक्टेड, अ, लोग होते हैं cigarette को, वो ऐश ट्रे देख करके भी उनको वहाँ पर क्रेविंग होने लगती है। उस ऐश की जो, अ, एक गंध आती है, उससे भी उनको क्रेविंग होने लगती है। तो इसकी वजह से ऐसी सारी चीज़ें वहाँ से हटा देनी है। आपकी जो लाइटर वगैरह है उनको भी फेंक दीजिएगा, तो ही आप इससे जो है वो दूर रह पाएंगे। अगली चीज़ है, आपको क्रेविंग को कंट्रोल करना पड़ेगा। तो cigarette की जो टिपिकल क्रेविंग है वो जो है वो आपको मैक्सिमम, ये भी मैं मैक्सिमम बता रहा हूँ, मैक्सिमम 10 मिनट तक आ सकती है कि वो cigarette पीने की तलब जिसे हम कहते हैं, तो ये तलब आपके अंदर 10 मिनट तक उठ सकती है और ऐसा आपके बॉडी के अंदर 4 से 6 बार दिन में हो सकता है। तो ये अगर आप सर्वाइव कर गए, उन 10 मिनट में आप अगर अपने आप को कंट्रोल कर गए, तो फिर आप इससे बाहर निकल सकते हैं। लेकिन अगर उन 10 मिनटों में आप ढीले पड़ गए, आप कमज़ोर पड़ गए और फिर आपने cigarette पी ली, तो फिर आप उसी सर्कल में फिर से धकेल दिए जाओगे। तो इसकी वजह से वो 10 मिनट जो है वो बहुत ज़्यादा क्रूशियल होते हैं। अगली बात दोस्तों, अ, यहाँ पर जो है वो हम कहें कि साइकोलॉजी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा है।
तो कई लोग जो है वो अपने कुछ अनप्लेज़ेंट एक्सपीरियंसेस को भूलने के लिए या उनके अंदर कुछ दुख दर्द होते हैं उनको थोड़ा बहुत भूलने के लिए या उस स्टेट से थोड़ा बहुत बाहर आने के लिए या स्ट्रेस से बाहर आने के लिए cigarette का या किसी भी एडिक्शन का सहारा लेते हैं। तो सबसे पहले आपको खुद को ये पूछना पड़ेगा कि मैं cigarette क्यों पी रहा हूँ? क्या ये मुझे लत इस वजह से लग गई है क्योंकि इससे मेरे जो नेगेटिव थॉट्स हैं वो चले जाते हैं? क्या इससे मेरी कोई अ, बुरी जो यादें हैं वो थोड़ी-सी मुझे परे करने में हेल्प मिलती है? तो अगर ऐसा है तो दोस्तों आपको खुद को ये बताना पड़ेगा कि बुरी यादों से छुटकारा पाने का या स्ट्रेस से छुटकारा पाने का cigarette ये कोई ज़रिया नहीं हो सकता है। क्योंकि cigarette जो है वो आपको उतने समय के लिए, जब तक वो निकोटीन आपके ब्रेन में है तब तक आपको जो है वो उन सारी चीज़ों से निजात दिला सकता है। लेकिन जैसे ही वो नीचे उतरने लगेगा फिर से आप उन्हीं थॉट्स के साथ जूझने लगोगे। तो इसके लिए cigarette ये कोई अ, वहाँ पर सॉल्यूशन नहीं है, बल्कि मेडिटेशन करना, साइकोलॉजिस्ट के पास जाकर के थेरेपी लेना, ये उसके अ, श्योर शॉट कॉजेस हैं। अगर आप उस सारे पेन से परमानेंटली निजात चाहते हैं, उनको बाहर निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए साइकोलॉजी की हेल्प लें, उसके लिए cigarette की हेल्प ना लें। तो ये आपको खुद को पहले कन्विंस करना पड़ेगा और बाद में आप जाकर के जो है वो साइकोलॉजी की भी या साइकोलॉजिस्ट की भी वहाँ पर हेल्प ले सकते हैं। अगली बात है कि आपको ट्रिगर्स को अवॉइड करना होगा। तो ट्रिगर्स को अवॉइड करना मतलब क्या है कि अगर आपके कोलीग स्मोक कर रहे हैं तो फिर आपको उनके पीछे नहीं जाना है। जब वो लोग स्मोक कर रहे हैं आप उनके साथ नहीं जाएंगे। अगर वो आपको ज़्यादा अ, फोर्स कर रहे हैं तो आप उनको मना कर देंगे, वहाँ से चले जाएंगे। तो इस तरीके से जो है वो सेल्फ कंट्रोल आपको रखना पड़ेगा। अगर आप रास्ते पे किसी को स्मोक करते हुए देखते हैं और आप भी चार्ज्ड अप हो जाते हैं, आपको भी तलब मचती है, तो आपको आपके माइंड को कंट्रोल करना ही होगा। चाहे तो आप उसकी तरफ ना देखें, लेकिन आपको वहाँ पर कंट्रोल करना ही होगा। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि आप और तरीके के जो नशे होते हैं, जैसे कि अल्कोहल हो गया, या कुछ लोग तो ड्रग्स के भी सहारे ले लेते हैं ऐसे वक्त में, या कुछ लोग जो है वो एक्चुअल अ, दूसरे तरीके से तंबाकू खाना शुरू कर देते हैं, पान खा लेने लगते हैं या गुटखा खाते हैं या रेगुलर तंबाकू जो है वो उसको हाथ के ऊपर रगड़ के खाते हैं। तो ये इस तरीके की अ, जो आदतें हैं या ट्रिगर्स हैं उनसे आपको दूर भागना है, क्योंकि ये ट्रिगर्स होते हैं, क्योंकि इन सारी चीज़ों से भी नशा होता है, तो नशा ही नशे को और पास खींच लाता है। तो अगर आप शराब के नशे में हैं तो फिर आपको जो है वो cigarette का नशा करने की भी वहाँ पर तलब मचेगी। तो इसकी वजह से किसी भी तरीके के नशे से आपको वहाँ पर दूर रहना पड़ेगा, तभी आप cigarette को भी दूर रख पाएंगे।
इसके अलावा कुछ स्मोकर्स ऐसे होते हैं जिनको खाने के बाद cigarette पीने की वहाँ पर जो है वो आदत होती है। तो बेसिकली ये लोग खाने के बाद cigarette मतलब ये जैसे लोग माउथ फ्रेशनर खाते हैं वैसे कुछ कुछ तरीके से जो है वो cigarette पी लेते हैं या उनको ऐसा लगता है कि वो खाने के बाद का डेजर्ट जैसा वो कुछ कर लेते हैं या नींद अच्छी आती है या जो भी उनके रीजंस हैं। तो बेसिकली उसको आपको अवॉइड करना पड़ेगा। खाने के बाद की cigarette वगैरह ऐसी चीज़ें आपको पूरी तरीके से अवॉइड करनी पड़ेंगी। कैसे? तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड ले सकते हैं, कुछ फ्रूट्स खा सकते हैं। ऐसी चीज़ें अगर आप खाएंगे तो आपकी तलब थोड़ी-सी उससे कम होती हुई नज़र आएगी। इसके अलावा दोस्तों क्रेविंग को मैनेज करने के और भी तरीके हैं, क्योंकि कुछ-कुछ क्रेविंग्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाती हैं या उसके जो विड्रॉल सिम्टम्स हैं मैं कहता हूँ वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाते हैं। जैसे कि लोगों के पेट बिगड़ जाते हैं या उनका जो है वो हार्ट रेट एकदम से बढ़ जाता है या एकदम से घट जाता है। तो ऐसे जब सिम्टम्स होते हैं तब आदमी को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है और वहाँ पर वो कमज़ोर पड़ सकता है। तो इसको जो है वो आपको, जैसा कि मैंने पहले कहा कि माइंड को कंडीशन करना पड़ेगा, अपने आप को समझाना पड़ेगा कि हाँ, ये सारी चीज़ें मुझसे हो ही सकती हैं। इसके अलावा जो है वो कफिंग की समस्या बहुत आती है, यानी कि खांसने की समस्या बहुत आती है। तो इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि एक बायोलॉजिकल रीज़न है इसके पीछे कि जब आप quit करते हैं तो उसके बाद आपके जो एयर सैक्स हैं लंग्स के अंदर के, तो वो रिपेयर मोड में चले जाते हैं। तो उसके अंदर जो फंसा हुआ टार है उसको साफ कर-, करते वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा कफ बनता है, जिसकी वजह से उस आदमी को बहुत ज़्यादा खांसी आती है। तो उसको ऐसा लगता है कि यार स्मोक नहीं कर रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, लेकिन जब करता था तब बिल्कुल नहीं आती थी, तो ये कुछ अलग ही हो रहा है। तो ऐसे में वो आदमी डर जाता है। तो उसको ये भी विश्वास दिलाना पड़ेगा कि नहीं, ये नॉर्मल है और एक्चुअली एक अच्छा साइन है कि आपकी बॉडी जो है वो वहाँ पर, अ, रिकवर करने लगी है अब तक। अगली चीज़ इसको डिस्ट्रैक्ट करने की, मतलब, अ, कैसे हम क्रेविंग को डिस्ट्रैक्ट करें, तो आप किसी और चीज़ में मन लगाएं, टीवी चला दे, गाने चला दे या कोई दूसरी चीज़ खा ले, जिससे कि आपकी क्रेविंग जो है वो नीचे बैठने में मदद हो जाएगी। तो कई बार जो है वो आप अगर कुछ दूसरा खाएंगे तो आपकी क्रेविंग नीचे बैठने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है। अगली चीज़ है इसको टैकल करने की कि आप खुद को ये रिमाइंड करते रहें कि मैंने आखिर ये क्यों छोड़ा है, किसके लिए छोड़ा है, या मुझे इससे क्या परेशानी हो रही थी जिसके लिए मैंने ये छोड़ा है, और इसको छोड़ने के बाद क्या कुछ नहीं हो सकता है या क्या कुछ अच्छा हो सकता है। तो इसके बारे में जो है वो आपको, अ, खुद को हमेशा अवेयर रखना होगा, याद दिलानी होगी कि क्यों मैंने छोड़ा था, और अगर मैं अभी एक आध cigarette पी लेता हूँ तो इतने दिन जो मैंने कंट्रोल किया है उस सारी मेहनत के ऊपर पानी फिर जाएगा और मैं फेल हो जाऊंगा। तो ये आपको हमेशा दिमाग में रखनी होगी बात। और दूसरी बात यह है कि आप अपने आप को रिवॉर्ड दे सकते हैं। तो आप अपने आप के लिए गोल सेट कर दीजिए कि हाँ, मुझे कम करनी है अब cigarette, फिलहाल मुझे कम करनी है और इवेंचुअली मुझे बंद करनी है। तो अभी मुझे कम करनी है तो मे बी मैं अगर दो पैकेट्स वहाँ पर स्मोक करता हूँ तो मैं एक ही पैकेट वहाँ पर स्मोक करूँगा, जिसके रिवॉर्ड के स्वरूप में मैं मे बी अपनी पसंदीदा चीज़ खा सकता हूँ या मेरी पसंदीदा मूवी देख सकता हूँ या छुट्टी लेकर कहीं जा सकता हूँ। तो इस तरीके से जो है वो आप जितना ज़्यादा अपने आप को रिवॉर्ड करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए आसान हो जाएगा। क्योंकि क्या है कि निकोटिन की लत जो है वो भी एज ए रिवॉर्ड जैसे ही आपको लगती है कि हाँ यार बहुत स्ट्रेस आ गया, अभी मैं cigarette पी लेता हूँ तो सारा स्ट्रेस मेरा दूर चला जाएगा। तो आपको खुद को ये बताना पड़ेगा कि अभी अगर मैं cigarette नहीं पीता हूँ तो मुझे ये ये चीज़ मिलेगी। तो आप अपने आप को लालच दें, अपने आप अपने माइंड को जो है वो उसके लिए मोटिवेट करें। अगर आपके सामने कुछ मोटिवेशन होगा तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने आप को कंट्रोल कर पाएंगे। तो इसकी वजह से कुछ ना कुछ आपको छोटा मोटा जो भी है वो रिवॉर्ड अपने आप को देते रहें। अगली चीज़ है दोस्तों यहाँ पर आपकी बॉडी लैंग्वेज को कंट्रोल करना। तो जी हाँ, बॉडी लैंग्वेज का भी यहाँ पर बहुत जो है हम कहें कि असर असर पड़ता है, क्योंकि अगर कोई ऐसे भी कर रहा है, बस इतना भी अगर कर रहा है, खाली उसने उंगलियां रखी हैं मुंह के ऊपर, तो भी अगर कोई हार्ड कोर स्मोकर है जिसको एडिक्शन हो गया है, वो उसको एज अ smoking के साइन के तौर पर ही देखेगा और उसके ब्रेन में उसी तरीके के ख्याल आएंगे। तो इसकी वजह से आपको ऐसी चीज़ों की तरफ ना देखना है और साथ ही साथ खुद के हाथों से भी ये चीज़ नहीं करनी है। कई बार जो स्मोकर होते हैं, आपने देखा होगा कि कोई अगर पेन हाथ में लेता है तो ऐसे ही हाथ में खेल रहा होता है, इन दोनों उंगलियों के अंदर उसने पेन पकड़ा हुआ होता है। तो ये अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपका माइंड अलग तरीके से चार्ज होगा या आपके माइंड में अलग तरीके के ख्याल आएंगे। तो इसकी वजह से आपने खुद की बॉडी लैंग्वेज को कंट्रोल करना आना चाहिए। इसके अलावा जो है वो आप थोड़े बहुत निकोटीन गम्स का भी सहारा ले सकते हैं। निकोटीन गम्स आते हैं, निकोटीन पैचेस आते हैं, जो कि एक तयशुदा मात्रा में आपके बॉडी के अंदर थोड़ा-थोड़ा निकोटीन भेजते रहते हैं, जिसकी वजह से आपको cigarette की तलब नहीं लगती है और निकोटीन जो है वो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में आपके बॉडी के अंदर जाता रहता है। तो फ़ायदा ये होता है कि इवेंचुअली आप इन गम्स को भी quit कर सकते हैं, क्योंकि कई बार इन गम्स का जो स्वाद है वो जानबूझकर थोड़ा-सा कड़वा जैसा रखा जाता है, जिससे कि वो आदमी को निकोटीन मिलता रहे, लेकिन बाद में उसका स्वाद भी उसको पसंद नहीं आएगा, तो इवेंचुअली वो उस गम को भी छोड़ देगा। तो उसका सहारा आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके अलावा अगर एक बहुत ही आसान तरीका आपको बताऊं तो आप सौंफ का सहारा ले सकते हैं, जो जिस सौंफ को भुना जाता है तवे के ऊपर और बाद में आप उसके ऊपर जो है वो थोड़ा-सा नींबू निचोड़ सकते हैं और उसके अंदर और कोई चीज़ अगर आपको मिलानी है तो वो भी आप थोड़ी बहुत मिला सकते हैं, अपार्ट फ्रॉम tobacco. Tobacco नहीं मिलाना है, दूसरी कोई चीज़ है जैसे कि सुगंध हो गया, माउथ फ्रेशनर हो गया, उसके साथ मिक्स करके आप उसको जो है वो एक छोटी सी डिबिया के अंदर रख दीजिए और जब भी आपको वहाँ पर क्रेविंग होगी आप उसको खा सकते हैं। उसको मुंह में चबाते रहिए तो उसके अंदर का माउथ फ्रेशनर वगैरह जो है वो आपको तरोताज़ा महसूस कराता रहेगा। या सिंपली जाकर के आप जो है वो दांत भी घिस सकते हैं, तो उससे जो फ्रेशनेस आती है मुंह से तो या मुंह में जो फ्रेशनेस आती है उससे आपकी क्रेविंग कम हो जाती है। इसके अलावा बहुत सारा पानी पीजिए। पानी जो है वो आपकी क्रेविंग को नीचे बिठाने के लिए एक बहुत बढ़िया ज़रिया है। आप अगर ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएंगे तो आपकी क्रेविंग नीचे बैठने में काफ़ी मदद होगी और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा क्रेविंग हो रही है तो आप इसका एक बहुत बढ़िया सोल्यूशन निकाल सकते हैं। आप अगर पानी पी रहे हैं तो डायरेक्टली ऐसे ग्लास मुंह पे ना लगाएं, उसके अंदर स्ट्रॉ डालिए, थोड़ा सा मोटा वाला जो स्ट्रॉ होता है उसको डालिए और स्ट्रॉ से पानी पीजिए। इससे क्या होता है कि आपके होठों को जो cigarette की एक हम कहें कि आदत लग जाती है cigarette को पकड़ने की, उसके अंदर थोड़ा बहुत आप एक इल्यूजन क्रिएट करते हैं कि हाँ वैसे ही मैं कुछ पी रहा हूँ, जैसे कि पानी आप सक करते हैं, cigarette को भी आप सक करते हैं। तो इस तरीके से अगर आप आपके माइंड को थोड़ा सा एक बेवकूफ़ बनाएं तो फिर आपकी क्रेविंग थोड़ी नीचे बैठ सकती है। अगली चीज़ है कि आप अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करें, भले ही इसके लिए आपको मेडिटेशन का सहारा लेना पड़े, किसी भी चीज़ का सहारा लेना पड़े, लेकिन अपने आप को रिलैक्स रखें, क्योंकि ऐसे लोगों के अंदर जब वो छोड़ते हैं तब सबसे पहला प्रॉब्लम आता है कि वो रेस्टलेस हो जाते हैं, वो एक जगह पर टिक कर बैठ ही नहीं सकते हैं। तो ऐसे में अपने माइंड को शांत करना बहुत ज़रूरी है और अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आप किसी ऐसी जगह पर जाकर के बैठ जाइए जहाँ पर cigarette smoking ही अलाउड नहीं है। तो कई ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर cigarette smoking अलाउड नहीं है। आजकल तो इंडिया के अंदर हमारे यहाँ पर पब्लिक प्लेस में भी smoking अलाउड नहीं है। हालांकि उसका कितना पालन किया जाता है ये अलग बात है, लेकिन फिर भी जहाँ पर आप प्रोहिबिटेड है smoking, ऐसी जगह पर जाकर के बैठिए जिसकी वजह से आपके ऊपर जो है वो एक तरीके से अंकुश लग जाएगा कि नहीं, यहाँ पर smoking अलाउड नहीं है, अगर हम करेंगे तो हो सकता है हमारे ऊपर कुछ कार्रवाई हो जाए। तो इस डर से आप चुप बैठ जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों और एक बहुत बढ़िया ज़रिया है cigarette smoking को quit करने का या अपनी क्रेविंग्स को दूर हटाने का, और वो है कि एक्सरसाइज कीजिए। एक्सरसाइज ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, इंटेंस वर्कआउट कीजिए, जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर जो है वो एनर्जी की खपत हो और आप थक जाएंगे तो उसके बाद आपको कोई क्रेविंग नहीं होगी, सिर्फ खाने की क्रेविंग होगी और आप सो जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितने आप एक्टिव रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा हेल्दी डाइट लेने की कोशिश करें, क्योंकि स्मोकर का क्या हो जाता है कि वो अगर बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली स्मोक कर रहा है तो लॉस ऑफ एपेटाइट हो जाता है, यानी कि उसकी भूख मर जाती है। तो अगर उसने अभी-अभी smoking छोड़ी है तो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी चीज़ें खाएं, हेल्दी चीज़ें खाएं, जिससे कि बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा और बॉडी जल्द से जल्द अपने आप को डिटॉक्स भी कर लेगी। तो जितना ज़्यादा अच्छा डाइट रखोगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेहतर होगा। अब आते हैं दोस्तों हार्ड वे पर। तो ये जो सारी मैंने आपको तरीके बताएँ, तरकीबें बताईं, तो इसका अगर आप इस्तेमाल करके भी cigarette को नहीं छोड़ पा रहे हैं तो फिर एक आखिरी रास्ता बच जाता है और वो है मेडिकेशन से आपकी cigarette की तलब को पूरी तरीके से बंद कर देना या आपको cigarette से जो है वो दूर लेके जाना। तो ऐसे कुछ दवाइयाँ होती हैं, ऐसी कुछ ड्रग्स होती हैं जो लेने के बाद आपको cigarette पीने की तलब ही नहीं मचती है। तो उनके कुछ नाम मैं बताता हूँ, हालाँकि उससे पहले मैं ये आपको बता दूँ कि ये पूरी तरीके से डॉक्टर से प्रिस्क्राइब्ड होनी चाहिए, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही ली जानी चाहिए, क्योंकि ये कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो कि आप थोड़े समय तक अगर कंज्यूम करते हैं तो आप वहाँ पर cigarette से निजात पा सकते हैं। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में इस दवाइयों को आप लेते हैं तो फिर उसका उल्टा असर आपके बॉडी के ऊपर दिखना शुरू हो जाता है, क्योंकि कोई भी एलोपैथी की दवा हो उसका कोई ना कोई साइड इफेक्ट होता है, या हो सकता है कि आपकी cigarette की तलब छूट जाए लेकिन इन टैबलेट्स की तलब और बढ़ जाए। तो आपको एक एडिक्शन से निकल के दूसरे एडिक्शन में नहीं जाना है। तो इसकी वजह से जो भी कोई दवाइयाँ हैं वो आप डॉक्टर के जो भी कोई उसका सलाह है उसके हिसाब से ही लें। तो दोस्तों उनमें से सबसे पहली दवा जो है उसका नाम है बुप्रोपाइन। तो बुप्रोपाइन नाम की दवा होती है। वैरेनिसिलिन नाम की और एक दवा होती है जो कि यहाँ पर दी जाती है आपकी cigarette की तलब को कम करने के लिए। तो दोस्तों ये सारे जो हैं वो तरीके हैं जिससे कि आप आपकी cigarette की तलब को कम कर सकते हैं। इवेंचुअली कम कम करते हुए आप एक दिन पूरी तरीके से cigarette को छोड़ सकते हैं। और मेरा यकीन मानिए, अगर आप इन सारे तरीकों को पूरे दिल से और पूरी निष्ठा से करेंगे तो आप cigarette ज़रूर छोड़ सकते हैं। लेकिन बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि आप बीच में, इस पूरे जर्नी के बीच में कहीं भी कमज़ोर ना पड़े। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा ही व्यक्ति है जो cigarette की तलब को छुड़वाना चाहता है तो उस तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचा दें, यानी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें।